फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक शानदार लेसन जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि अक्सर इस तरह के वर्ड्स आपको कंफ्यूज कर देते हैं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे as many as, as much as और a good many, a great many. तो आइए फ्रेंड्स, इस शानदार लेसन की शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए फ्रेंड्स, इस लेसन की शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, एज मेनी एज या एज मच एज दोनों का मतलब होता है जितना उतना, लेकिन दोनों में फर्क यह है कि एज मेनी एज का इस्तेमाल हम काउंटेबल नाउन के साथ करते हैं, जबकि एज मच एज का इस्तेमाल हम अनकाउंटेबल नाउन के साथ करते हैं। और यहाँ पर एक छोटा सा बात मैं आपको बता दूं कि इस तरह के सेंटेंसेस में जितना के साथ एक नाउन आता है तो आप उस नाउन को जितना की इंग्लिश के साथ ही लिखेंगे, अलग नहीं कर सकते। जैसे आप जितना खिलौने लेना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स आपने यहाँ देखा कि जितना के साथ एक नाउन जुड़ा हुआ है वो है खिलौने। आप जितना खिलौने लेना चाहते हैं उतना ले सकते हैं। तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you can take as many toys as you want. तो फ्रेंड्स आपने देखा कि मैंने जितना के लिए लिखा एज मेनी, लेकिन उसके साथ एक नाउन आया था, मैंने उसको जोड़कर लिखा और उतना के लिए मैंने लिखा एज। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स कि आपको ये बात समझ में आया कि एज मेनी एज का मतलब होता है जितना उतना, और इस तरह के सेंटेंसेस में जितना के साथ एक नाउन जुड़ा होता है। इसलिए जब इस तरह के सेंटेंसेस को आप ट्रांसलेट करेंगे तो जितना की इंग्लिश यानी एज मेनी के साथ आप उस नाउन को लिखेंगे। आइए कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आप इस बात को आसानी से समझ सकें। आप जितना पैसा लेना चाहते हैं ले सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मनी को अनकाउंटेबल नाउन माना जाता है। बहुत सारे लर्नर इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं और अक्सर ये क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि मनी काउंटेबल नाउन है या अनकाउंटेबल नाउन है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ है आप जितना पैसा लेना चाहते हैं ले सकते हैं। तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you can take as much money as you want. तो फ्रेंड्स आपने देखा कि जितना के लिए मैंने लिखा एज मच, क्योंकि इसके साथ आया नाउन अनकाउंटेबल था, और जब नाउन अनकाउंटेबल हो तो आप एज मच एज का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंसेस को बोलेंगे you can take as much money as you want, यानी आप जितना पैसा लेना चाहें आप ले सकते हैं। आइए फ्रेंड्स कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। आप जितना सेब खाना चाहते हैं खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you can eat as many apples as you want. तो फ्रेंड्स आपने देखा कि मैंने जितना के लिए बोला as many apples, as many, और उसके साथ एक नाउन आया हुआ है सेब, इसलिए मैंने कहा एज मेनी एप्पल्स। आइए फ्रेंड्स दूसरा एग्जांपल देखते हैं। आप जितना आइसक्रीम खाना चाहते हैं खा सकते हैं। तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे you can eat as much ice cream as you want. तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको एज मेनी और एज मच एज के बारे में समझ में आया। आइए फ्रेंड्स अब देखें कि अ ग्रेट मेनी या अ गुड मेनी क्या है। फ्रेंड्स अ ग्रेट मेनी या अ गुड मेनी का मतलब होता है बड़ी संख्या में या बड़ी तादाद में। जैसे अगर आपको कहना हो कि वहां बड़ी तादाद में लोग आए तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे a great many people came there या A good many people came there. Friends, अगर आपको कहना हो कि बड़ी संख्या में लोग सहारा दिए या बड़ी संख्या में लोग मदद किए, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे a great many people supported या a good many people supported. तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको ये बात समझ में आया कि अ ग्रेट मेनी या अ गुड मेनी का मतलब होता है बड़ी संख्या में या बड़ी तादाद में। फ्रेंड्स, अगर वाकई आपने इस लेसन को समझा तो क्या इस टॉपिक पर दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखेंगे? सिर्फ दो सेंटेंसेस कमेंट बॉक्स में लिखे और मैं चेक करके बताऊंगा कि आपने सही सीखा या गलत। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय।